नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है गगन और आज की इस वीडियो में बात करने वाले है कि आखिर हैवी वीकल्स जैसे की बर्स, ट्रग या बड़े यूटिलिटी वीकल्स जो की महेंदर बनाती है अपनी जीप या पिकप वगेरा उनमें हमेशा डीजल इंजन क्यों प्रयोग मे क्यों नहीं लिया जाता है हां ऐसा नहीं है कि हमने कभी भी पेट्रोल इंजन देखे ही नहीं बड़े यूटिलिटी वीकल्स में इवन कुछ कंट्रीज में अभी भी कही कि ऐसे यूटिलिटी वीकल्स है जिनको पेट्रोल से चलाया जाता है लेकिन मुख्या तरह डीजल यह नहीं यूज किया जाता है इसका कारण क्या है उसकी वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं लेकिन दोस्तों इस कारण को बताने से पहले इस वीडियो में मैं एक छोटी सी चीज बता दू वो यह कि इंस्ट्राग्राम पे एक कॉंटेस्स चल रहा है जहां पर ओपर लदाक सीस घॉटेस किंडेस्ट्या कुछ और न कमरा विए यह है कि टॉर्क में ज़ाधा प्रिडिउस करते हैं टॉर्क क्या होता है टॉर्क दोस्टों किसी चीज को रोटेट करने कीजी पर्सट ताकत है उसको टॉर्क करते है रोतेशनल फोर्स कह सकते हो आप से मोटा मोटी तोर पर इतना ही समझाँगा ऐसे बहुत डीप भी जा सकती चीज, लेकिन मोटा मोटी तोर पर यही है, कि किसी चीज को कितनी आसानी से रोटेट किया जाता है, वो उतना जाधा टॉर्क पर डिपेंड करता है, जाधा टॉर्क मतलब जाधा आसानी से चीज को रो ही होता है क्योंकि उनका compression ratio जादा होता है वो जादा RPM पे नहीं जा सकते हैं तो आम तौर पे जो रेसिंग कार्स होती है वो लोग तो प्रिफर ही करता है आपको उठाके 600 मिटर जाना है तो यहाँ पे क्या होगा कि जो गामा पहलवान है वो वेट उठाएंगे 100 किलो का आराम से और 600 मिटर अपने हिसाब से देर देर क्रॉस कर लेंगे लेकिन दूसरी तरफ विजंदर जो है वो boxer है और उनकी आदत नहीं अतना वेट उठाने की य ग्रेट गामा जहां पे डीजल एंजन हम उनको मान रहे हैं और विजंदर सिंग जी को पेट्रोल एंजन मान रहे हैं अब उस सिचुशन में क्या होगा कि वही है एक किलोगा वेट है विजंदर जी ने फटाफर उठाया और निकल ली एक देड़ दो दस किलमेटर जितना ह फटा-फट भाग ली है क्योंकि उनके लिए वो चीज एजी थी वो थोड़े फास्ट थे लेकिन उनमें टॉर्क इतना जादा नहीं था यहां पे समझने को यह मिलता है कि जैसी यूटिलिटी होगी वैसा एंजन जादा एफेक्टिव रहेगा अगर आपकी यूटिलिटी भादा मायले रिते हैं पैक्ट्रोल के मुकाबले तो वहां क्या होता है iç के बैधक करेगा कि ब travail के आग पकड़ता है दीजल के मुकाबले तो यहीं द difेकते हैं तो हम्तौर्प यहँ देखते हैं कपे पेट्रोल केरी तो उसमें फटा-फटाग लगे, लेकिन डीजल वाले में ये चीज़ें बहुत कम होती है, तो इस चीज़ के काने ट्रक्स जो है, बहुत सारा डीजल केरी कर सकते हैं 100 अलेटर, 200-200 लिटर और पेट्रोल जो है वो अगर इतना केरी करें तो हो सकता है, situation थोड़ी ज़ादा dangerous हो जाए तो बस ये कुछ point है, torque important है उसके बास safety और मैंने mileage का जो बताया वो चीज़ फिगर भी count होती है ऐसा नहीं है कि petrol engines use नहीं किये जासे utility के लिए किये जाते हैं लेकिन आम तोर पे में वो देखने को नहीं मिलते हैं फिलाल दोस्तों इस वीडियो में इतना है अगर आपको वीडियो संद आया तो like कर दीए subscribe कर लीजिए मेरे चैनल को मैं आपके लिए daily automobil से लेटर ऐसी वीडियो लाता रहता हूं तो फिलाल अगली वीडियो तक के लिए हेलमेट पहनी है सीड वेल्ट पहनी है सुरक्षी चलिए धन्यवाद